टॉप चौंतीस स्मार्ट सिटी में पटना को नहीं मिली जगह, आखिर वजह क्या है, कारण क्या है? राजधानी पटना को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए सरकार लगातार कार्य कर रही है और तमाम योजनाएं लाई जा रही है। देखिए, स्मार्ट बस स्टॉपेज बनाया जा रहा है, ई टॉयलेट का निर्माण किया जा रहा है और तमाम व्यवस्थाएं की जा रही है। उसके बावजूद राजधानी पटना स्मार्ट सिटी के कैटेगरी में शामिल नहीं किया गया है। देखिए, वजह क्या है, कारण क्या है, वो तमाम बातें हम आपको बताने जा रहे हैं। स्मार्ट सिटी मिशन की राष्ट्रीय रैंकिंग में एक बार फिर निराशा हाथ लगी है। पिछले दो साल में के दौरान Project कैटेगरी में चयनित हुए चौंतीस शहरों में राजधानी पटना के साथ ही राज्य के अन्य तीन शहरों भागलपुर, मुजफ्फरपुर और बिहार शरीफ का नाम नहीं है। चुने गए चौंतीस शहरों को 18 से 20 अप्रैल तक गुजरात के सूरत में होने वाले समारोह में अवार्ड मिलेगा। पटना के साथ ही बिहार की चारों स्मार्ट सिटी तय समय पर अपने Project को पूरा करने में नाकामयाब रही है। यही कारण है कि पटना को चौंतीस स्मार्ट शहरों में जगह नहीं मिली। अब देखिए, हम आपको बताने जा रहे हैं विस्तार से कि चौंतीस शहरों में स्थान हासिल नहीं हो सका है क्योंकि पटना शामिल नहीं किए गए हैं। स्मार्ट सिटी मिशन के तहत 2018 से रैंकिंग के जरिए स्मार्ट शहरों के आकलन का सिस्टम शुरू किया गया था। कोरोना काल के बाद से प्रक्रिया बदलाव किया गया और अब लोगों को तय समय पर Project को पूरा करने वाले शहरों का मूल्यांकन किया जा रहा है। देखिए, पटना सिटी Project की स्थिति 40 Project उन्नीस सौ चौवन करोड़ टेंडर फाइनल किया गया, 14 Project 707 करोड़ काम पूर्ण, 35 Project सोलह सौ बावन करोड़ वर्क ऑर्डर के साथ काम शुरू किया गया। यह है बजट की स्थिति। Project के हिसाब से अवार्ड चौंतीस चयनित शहरों के अलावा भी कई स्मार्ट सिटी को अवार्ड प्रदान किया जाएगा। इसके लिए स्मार्ट सिटी के सीईओ और उनकी टीम को आमंत्रित किया गया है। पटना स्मार्ट सिटी के कुछ अधिकारी भी सूरत में होने वाले अवार्ड सेरेमनी में शामिल होने जाएंगे। स्मार्ट सिटी Project के तहत शहर में किए गए कार्यों को वहां दिखाया जाएगा और उसके आधार पर कैटेगरी अवार्ड से नवाजा जाएगा। देखिए, ये तमाम जो डेटा है वो स्मार्ट सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद है, मगर लगातार कार्य चल रहा है। हालांकि कोरोना काल में कई बाधाएं आई जिससे कार्य भी प्रभावित हुआ, मगर उसके बावजूद लगातार राजधानी पटना को स्मार्ट सिटी बनाने की कवायद जो है वो तेज है, सरकार की तरफ से भी कार्य किए जा रहे हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार प्रयास कर रहे हैं कि राजधानी पटना को स्मार्ट सिटी जल्द से जल्द बनाया जाए और इसके लिए कार्य लगातार चल रहा है। ई टॉयलेट का निर्माण हुआ, हाईटेक बस स्टॉपेज का निर्माण हुआ और तमाम जो व्यवस्थाएं हैं वो की जा रही है और प्लांटिंग जो है वो किया जा रहा है। हम जिस डिवाइडर पे खड़े हैं उस डिवाइडर पर भी अगर आप देखें तो प्लांटिंग का जो कार्य है वो लगातार किया जा रहा है ताकि हरियाली जो है उसको मेंटेन किया जा सके और तमाम जो चीज़ें हैं जिससे राजधानी पटना खूबसूरत लगे उन, उन चीज़ों पर कार्य भी हो रहा है। मगर उसके बावजूद 34 स्मार्ट शहरों में राजधानी पटना का शामिल ना होना कहीं ना कहीं कई सवाल भी खड़े कर रहा है और इन तमाम सवालों का जवाब भी अब जो तमाम आला अधिकारी हैं उन्हें खोज निकालना होगा। खैर, Live Cities के साथ बने रहें। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत सब्सक्राइब कर लें। कैमरा पर्सन गुड्डू के साथ मैं वसीम, Live Cities Patna.